Hi friend, welcome to my channel SK Sonu Tech World. Friend, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर जिनका मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है वो क्या करेंगे। फ्रेंड, आप सभी को मालूम है कि जयप्रकाश यूनिवर्सिटी छपरा स्नातक के नए सेशन 21-24 का जो मेरिट लिस्ट है वो जारी कर दिया गया है। इस पर मैं एक फुल वीडियो बना चुका हूं, स्टेप बाय स्टेप आपको बताया हूं कि कैसे चेक करना है। अगर उस वीडियो को आप लोग नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा, वहां से देख सकते हैं, या आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, आपको मिल जाएगा। चलिए अब बात करते हैं कि जिन लोगों का मेरिट लिस्ट में नाम आया है उन लोगों को एडमिशन कराने के लिए कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगने वाला है, कब से कब तक होगा आपका एडमिशन, कब से क्लास शुरू होगी, और जिन लोगों का एडमिशन नहीं हो पाया यानी कि जिन लोगों का मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया वो लोग क्या करेंगे। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि आखिर एडमिशन कब से कब तक होगा। फ्रेंड, एडमिशन के लिए आपको 1 सितंबर से लेकर के 9 सितंबर 2021 तक का समय दिया गया है और 9 सितंबर से आपका क्लास भी शुरू हो जाएगा। इस बात को आप लोग ध्यान में रखेंगे। जिन लोगों का मेरिट लिस्ट में नाम आया है वो इस बीच में करा लें, अन्यथा उसके बाद आप लोगों का एडमिशन नहीं हो पाएगा। अब बात करते हैं एडमिशन के समय आपको कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगने वाला है। फ्रेंड, सबसे पहले तो आपका इंटर का मार्कशीट लगेगा, इंटर का एडमिट कार्ड लगेगा, इंटर का माइग्रेशन लगेगा जो कि ओरिजिनल होना चाहिए। उसके बाद आपका इंटर का CLC लगेगा, जाति लगेगा, 4 फोटो लगेगा और आपको जो आवेदन किए थे आप वो आवेदन का प्रिंट लगेगा, प्रिंट आउट जो निकाले होंगे आवेदन करते समय। उसके बाद जिस मेरिट लिस्ट में आपका नाम आया है यानी कि जो एनरोलमेंट नंबर मिला है आपको, जिस कॉलेज में मिला है, उसकी एक प्रति चाहिए, तभी आपका एडमिशन हो पाएगा। तो कृपया आप लोग 1 सितंबर से लेकर के 9 सितंबर तक अपना एडमिशन जरूर करा लें। उसके बाद बात करते हैं कि जिन लोगों का मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया वो लोग क्या करेंगे। फ्रेंड, आप सभी को मालूम है कि JP University में 36,000 सीट अवेलेबल है और आवेदन आया था 60,000, तो सभी का तो नाम आ नहीं सकता। अभी जो भी मेरिट लिस्ट में नाम आया है उस पर एडमिशन हो जाएगा। अगर सीट बचती है तो सेकंड मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा, अगर सीट नहीं बचती है तो मेरिट लिस्ट जारी नहीं किया जाएगा। मैं आपको पहले भी बताया था कि अगर आप लोगों का कम नंबर है तो एक यूनिवर्सिटी के भरोसे नहीं बैठे, जितना भी यूनिवर्सिटी है आपके आसपास जिलों में उन सभी में अप्लाई कर दें।
हो सकता है कि इस यूनिवर्सिटी में नहीं आए तो उस यूनिवर्सिटी में आपका नाम आ जाए। अगर नहीं आया है तो आप लोग वेट कीजिए, अन्यथा अगर किसी दूसरे यूनिवर्सिटी में अभी भी अप्लाई हो रहा है तो आप लोग अप्लाई कर दीजिए। यही एक अंतिम चांस है, दूसरा कोई चांस नहीं है। फ्रेंड, मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी, तो कृपया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। फ्रेंड, फिर मिलेंगे एक नई अपडेट के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।